कि नमस्ते कुमा दोसी देश्टोल में आपका स्वागत कर रहा हूं मेरे नए वीडियो के साथ जुलाई महीना कैप्रिकोन लगना मकर लगना के लिए कैप्रिकोन एसंडेंट के लिए कैसा रहेगा देखिए एसंडेंट शब्दे इस्तमाल कर रहा हूं ठीक से समझ भी दिए क्यानिग कर रहे हूं क्यानिग काम रंदे का प्लानिग कर रहा हूं उसमें आपने किया जून में नमबर वन एक जुलाई से 24 और अगस्ट अभी आपका इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में चेंज करने की कोशिश करने कोई बहुत बड़ा सपना देख डालेंगे यह मैंने देखा है जिर्दगी में मैरेज लाइप के लिए वेरी सबसे जागा में कॉम्प्लिकेटर लगना क्याप्रिकॉन गौनुभाव से देखता हूं मैं फ़ेरी सबसे लेकॉन बार लेज़ लाइप को दुनिया से लेना नहीं है बहुत संसीटिव है जाना संसीटिव बार बार में रोना आता है मेरेज लाई में बहुत कैल्कुलेटिव मेरेज लाई और एकदम तफ काम अभी देखें 29 शार से 11 जुलाई तक आपके काम नंदे के लिए जो मैंने बोला कि ठीक ठीक सर्मय है मतलब कहीं अभी देखिए जैसे शनी वक्री हो जाएगा शनी वक्री हो रहा है देखिए 5 जून 12 जुलाई से इस महिने में शनी आपके लगन में आ रहा है यह आपको ऐसा बहुत बार लगेगा नोकरी छोड़ दू अगर आप बिजनस कर रहे तो बात और है काम बढ़ेगा लेकिन नोकरी करते होते तो आपका जवाब दरी बढ़ेगा जनरली लगन का शनी है यह आपकी जिनका cost of living सीधा है कम है उनको शनी धंड नहीं देता है शनी धंड उनको देता है जो punishment उनको देता है जो careless ही काम करते है सो शनीवार को always आप people शनीवार को कवे को खिलाओ Monday से Saturday तब always कोई people का जाड है वहाँ पर पानी शड़ाओ Monday to Saturday को चाले पानी शड़ाओ उनको शनीव अगवान की कुरुपा होती तो यह काम करें के Monday to Saturday पानी शड़ाते रो अपने घर के पास कोई ship मंदिर हो people का जाड हो पीपल के जहाड में पानी शड़ा ते रुषी मंदिल के पाद जनली पीपल का जहाड होता है उस पर पानी शड़ाओ देखिए आपके लिए लॉजिकली देखिए मैंने जो बोला डूबी कैसुल नहीं के लिए ताहिए वो ये कैलेंडर फर मार्क करें तीन चार वारा तेरा पच्छिश् đã सन्विस ही डंटे यह तारीक को मार्क करें रखो इस दिन पर देखिए विधि ये निए एक्स पैंसिव होते हैं जनली या तो यह मन को तकलिक देने वाले होते हैं जैसे यह सिंग राशी का चंड्रह ये ज आपना जो पती या पत्मी है उनसे जादा बैस बाजी में मत पढ़ो हेल्थ के लिए कैरफुल रहो यह तारीक में 12 और 13 एक्सपेंसिव रहेगा बारवा चल रहें आप ज़्यादा टेंशन में रहेंगे तो यह तारीक को रोट करके रखेगा कोई बड़ी मिटिंग है तो ट यानि कि यह एक लंबा सफर खीचेगा यह 12 जुलाई से 16 जनवरी लगनमे शनी आ जाएगा यानि कि आपके करमस्तान को देखेगा सब्टमस्तान को देखेगा आपके स्पाउस की यानि कि पती या पत्नी की हैल्थ का भी इस्यू हो सकता है बट नौकरी के लिए मैं वानता अगर जो आपका खुद का बिजनस है तो भी करमस्तान पर शनी की आशपेक्ट है काम जवाबदारी बढ़ाएगा यह एल्थ के लिए मैं कोई नी प्रॉब्लम देख रहा हूं देखिए अभी प्रेजंटली जो टाइम है शनी अपने घर में है गुरू अपने घर में मंग स्टूडन के लिए तो यह महिना खुशी खुशी बीतने वाला है प्यार करते हैं उनको बारा जुलाई तक बैस इसके लिए लिए लिखा है कि तेरा जुलाई से शुक्र मिठुन राशी में चला जाए आपके छेवेस तान में तो यह एक्सपेंसिव रहेगा आपके लिए और हो सकता है आपके पार वेहिकल कार कुछ हो तो आपके लिए अप्टर ट्रेल जुलाई 12 जुलाई तक प्यार करने वाले लोगों के लिए अच्छा है लेकि 13 जुलाई से शुक्र 6 अउगस्ट तक मिठुन राशी में आपके छे वेतन में यानि कि यह आपके वेहिकल के कि यह बहुत बड़ा खर्च करवा सकता है मैरेज की आई एफ से यस बहुत क्यल्कुलेटिव मैरेज नहीं पहले तो यह सोचते हैं कि मैरेज करना ही नहीं है मैंने बहुत कैप्रिकॉन को देखा 24 वर्ष में जनरली इनको विवा जो बाता है सामने से लड़की का ओफर आत प्रच के लिए लिए अगर आप लॉट्री विडिंग का कोई कोशिश करते हो शेर मार्केट का करते हो तो 18 जून से बारा जुलाई तक आपके फिट आउस में लवा उसमें शुक्र है यह आपको यह भी फाइडा दे सकता है शेर मार्केट का तो इन शौट अगर अभी यह प्यार के लिए अच्छा फाइदा दे सकता है अभी एक तो मैंने बोला कि आपको शनी का उपाय करना है शनी का उपाय में मैंने आपको एक तो बोला कववे को खाना दाटिया खिलाओ कववा देखें पक्षी में सबसे बचूरत पक्षी दूसरी बात उसका आवाज भी अ बहुत बच्छूरत जनली देखें आपके लंडमे शनी आएगा ये लास 28 सान से जो मेहनत करवाया था उसका रजारा वाफस थोड़ा तो देगा ही आपको जनवरी 2020 में आपके लंडमे शनी आया एप्री 2022 तक ये शनी लंडमे ही था अभी शनी दानस्ताम में गया आपका 19 से 11 जुलाई कर लोगा से मैटल से जो लोगों का काम जुड़ा है उनके लिए थोड़ा फाइदे मन रहा अभी फिर से रेट्रो हो रहा है 12 जुलाई से 16 जन्वरी कर नौपरी छोड़ने का बहुत बार मन करेगा आपके पती या पत्नी के हेल्थ के भी छोटे मोटे कि पनोती है समझ के चलो आप इसको डिफिकल्ट टाइम से बहुत बड़ा देखें इंवेस्टमेंट पॉजिटिव टाइम इंवेस्टमेंट के लिए बहुत बड़ा इंवेस्टमेंट पोटफोलियो में चेंज करने वाले हैं इस दाइन में मंगल और राहु चतूत में आ लोगों के आजू-बाजू होना मतलब कहीं ना कहीं ऐसी जगा घर मिलेगा जो आपका धर्म नहीं दूसरे धर्म के लोग हो आजू-बाजू-पोडोस में हो आपका ओल डिफिकल्ट हो सकता है ओल्लेज का जो प्लानिंग किया उसमें भी घरवर करा सकता है यह फॉर्था लोगेगा नहीं तो आपके साथ चीटिंग भी हो सकता है राओ के साथ है मतलब अंडर कंस्ट्रक्शन में पैसा इंवेस्ट नहीं करिएगा कई कोई बोल देगा कि रोड टच है या मैट्रो आने वाला ऐसा वैसा तो इंवेस्ट्मेंट पहले कंफर्म होने कि मैं तो मानता आपको लेंड इंवेस्ट्मेंट प्रॉपर्टी इंवेस्ट्मेंट अभी नहीं करना चाहिए यह तो बी केरफूल कोई आपका बिजनस इंवेस्ट्मेंट का चक्कत हो सकता है इस समय में तो यह अबाउट समझे के आभी देखिए बूद और सूर्य है जो सूर्य छेवे स शुरू हो रहा है जैसे शुत्र का वहां फिनिश हो रहा है सफर आपका फित ताउस का और शनी का लगने का सफर शुरू हो जाएगा यानि कि थोड़ा मेरेज लाइप नहीं आपको जीवन बोडम भना रहेगा आने वाला तेड़ साल तक आपको हर अमावस के दिन प्रब्लम कर सकता है मन की अशान्ति कर सकता है घर में और में रिलीजियस माहर नखियेगा और यह रहू फोर्थ हूस का देखिए एक्स्प्लोजिव है रहू मंगल का अंगारा क्यों हुआ है घर में जगडे का वाताउन भी खड़ा कर सकता है तो केर्कुल लगिएगा घर अगर के अंदर यह एकनम स्ट्रेश फुल वाताउन रखेगा यह संबवना ज्यादा है घर के अंदर आपको लगेगा के बहुत स्ट्रेश फुल वाताउन चल रहा है और ऐसा है तो विश्म शरत्र नाम करिएगा काफी फाइदा हुगा और हनुमान चालीशा करिएगा उसके इस महीने में 28 जुलाई को गुरू फुष्य नक्षत्र है अमावज भी है उडने और पुरू पुष्य नक्षत्र के दिन लिए नक्षय नक्षत्र है को हुझे नक्षत्र का स्वामी है वह शनी शनी मझे sigue path पुश्य नैंकि tääपुस्स नाय झापना इसकर फॉस्य पो पूरे दिन आप कभी भी गोल खरीच सकते हैं जनरली लोग इसके लिए खरीचते हैं कि पूरे वक्त में बेचना ना पड़े गोल इजी टू कहरी है पूरे चैणर रूपिया प्रैसा है इसको आपको कहीं नहीं रोकड़ा भी नहीं हो सकता में जाओ कहीं जाओ गोल कहींभी रोकड़ा हो जाता मैं बेचना ना पड़े तो 28 जिलाई को आप वह भी पिला तव खरीच सकते हो एवन वेगल भी खरीच सकते और यह बुरू आप ये दिन अठावी जुलाई वेहकल के लिए भी अच्छा है। अमा उसका मैंने बता है। चतूरजी का देखिए जो आप मैंने आपको अनुवान जी का अनुवान चालीशा नदे के लिए बुला रावुमंगल का यूति है घर में आपका। आइक मन के स्टार में मम्मई के स्टार में तो इसका ढ़यर व्यान किया तो ये रावुमंगल का यूति घर का अशान्ति कर देता है। मन का अशान्ति कर देता है। लटू का प्रशाइब भिभाया है और धीन चाहिएगा प्रैशाम करी में लरकूरया को यह ओ हुआ क्वासपता उच्छी काश्टा खाईगा। ज्यूठी बेल Beetle रही लीए नव अगश्य बाध खरी लिएगा। आप उसका आजू बाजू का एरिया भी जरूर देखिएगा वास्तु शात्र वाले किसी भी आदमी को जनरली ज्यादा लोग पैसा नहीं लेते हैं आप जब घर लेते हो पचीद परचीद लाग रुपे का तो दो पाज़जा रुपे का कंसलेशन देने में कुछ प्रॉब् आपने खरीना तो यह फिश्यर में प्रॉब्लम कर सकता है यह संबावना है मतलब रॉंग इन्वेस्टमेंट आपका इन्वेस्टमेंट है चेंजी सीने यह पॉजिटिव है बट आप रॉंग इन्वेस्टमेंट में न जाओ इसके लिए और मेरा श्मानना है थी कि एक अगर आपका जनली में देखता हूं कैप्रिकॉल लगना वालो मैरे था प्रोब्लमेटिक ही है रवरी कैल्कुलेटिव मैरे था फूल अप बोडम वरी था विबामें फिलिंग्स में इतना कैल्कुलेटिव लोग नहीं होने चाहिए जब मैं कैप्रिकॉन लोगों को बहु सब्सक्राइब करें जलाभी शेख करो भगवान शीव का वंदीर है घर के पास होगा शंकर भगवान को जलाभी शेख करो इस विल बेस्ट है ग्यारा जुलाई और पचीछ जुलाई को अगर आवी वाइस है तो हाथ में गुरू का स्टोन भी पहनो मैं जब तक आपका विव लगना में और खुबी देखता हूं कि उनमें कोई ना कोई आर्ट से जुड़ा या इदर म्यूजिक है डांस है कोई ना कोई कला शेत्र से अगर आप जैसे लोग जनरली जुड़े होते हैं क्योंकि मत्षणी का लगना है और जिद्दगी में बड़ा वर्खोली बनना ही या दो बड़ता है वर्खोली पीपल या वनिव एंप बरी यह इंव प्रखोली पीपल में तुक्र की रहस्ली इसके लिए अपनी मौच के लिए कोई ने कोई कला देशे से शेत्र में आप अगर जो जुड़े ही होते है जयादा से आपका एटेश्मेंट मेने देखा है कि प्रिकुर्ण का उसकी वज़े से आपको बहुत में फिल्म मिलता है जीवन में पीछे जब पीछे का समय आता है उसमें बहुत समय के बाग यानि पचास-पश्पन के बाद जिंदगी में एक में फिल्म मिलता है दरिज बीकोज अब दिस विद्वी वीदर का फिफ तांस का प्रिप्ताउस में राशी है इसके लिए देखिए इस महिने में 14 जुलाई से 11 अगस्त कर श्रावन महिना है यह स्टेट के लिए और जो नीचे लोग है यानि कि हमारे आंदर प्रदेश है तेलंगना गोवा महाराष्ट गुजरात करनाटक और तामिल लाओं यह लोग उन का डिफ्रंस ओपिनेल का नतीजा है यह सब उसमें ज्यादा मत पढ़िएगा कि कौन सच्छा कौन जुटा आप जहां रहते हैं वहां शीव उपासना करिएगा यह जो दिन है इसमें कि यह महीने में 10 जूलाइ को देव शेनी एकादाशी यानिक हमारे महाराष्ट में पंडरबूर बहुत बड़ा जतरा होता है जोग इदर जाते हैं इज दी पंडरबूर में बहुत बड़ा दरशन का बीद होता है इसके बाद हमने बिलिव कि अधर भस्वान सो जाते हैं चार मेने के लिए यानि कि विवार जैसे कारे को हम टालते हैं 13 जुलाई को गुरू को थैंक्स बोलने का टाइम और श्रावन महिने में भगवान शिव की उपासना करने के लिए बैस ताइम अध्यात्मिक होने के लिए कि जनरली यह समय है अग्रिकल्चर कंट्री है लोग भगवान से यह समय में रिक्वेस्ट करते हैं यानि भगवान से कि यह साल बारिश अच्छा हो जनरली तीन साल बारिश फ्लॉप नहीं होता किसान का जो गडित है देखे फार्मर का ज्यादा कि जमीन से यहां से 16 जुलाई से करकराशी में सुरियान आ जाता है यानि कि पूरी फुर्चवी थंडी हो जाती है अगल दो चारी आगे पीछे रहता है जंदली अब 16 जुलाई से 16 अगस्द तक सुरियान करकराशी में जाता है है जाएगा चंदर की राशी में जाएगा पुर्थवी कूल होने लग जाएगी यानि कि पारिष रेक्टम हरी भरी होने का ताइम किसान का वीजी होने का ताइम यह सब है देखिए इस महिने में गशकेषरी योग है लेकिन जहां देखिए यह आपके लिए जो मिथुन राशी का ज़केषरी योग आपके लिए फाइदे मन रहें कर्ण्या राशी का और मीन राशी का अब यह रोमेंटिक दिन है शुकर का बारा जुलाई का लेकिन बारा जुलाई अपने पास क्यार्फू रहे वाले दीद में लिखाए इसमें चंद्र शुकर का अपोजीशा ने दे यह पांठ बजी के जो पहले का वरार जुलाई दर तुमें तीन बजे का लूमेंटिक दिन हा city वीरुमेंटिक देय्या है और शब्भी जुलाईग यह मितुर्द राशे ने शुकर शुकर का इतलियों हो झानिगे कि आपकर वेहिकल है शब्रफिज पॉक्षरी आप मेंप केरफूर ड्राइव करिएगा अधरवाइस आपके लिए वह एक्सपेंसिव सामित हो सकता है तो इन शॉर्ट मैं इस महिने को आपका एक जुलाई से कोई बहुत बड़ा इंवेस्मेंट पूर्फोलियो में चेंज देख रहा हूं नौकरी दंदे में 29 अपरिल से 11 जुलाई मैंने आपके लिए बताया था कि अच्छा है अब 12 जुलाई से 28 ऑगस्ट को और एक्सिज़ में बोल रहा हूं आपको कोई न कोई रिलिजियस टाविलिग हो सकता है आप अगर फॉरें जाने की कोशिश कर रहे हैं तो 12 जुलाई से 28 ऑगस्ट में आपको फॉरें जाने का चांस मिल सकता है या आपका माइं बहुत रिलिजियस हुआ होगा यह भी पॉसिबिए यह तो अबाउट देखे मैंने इल शौर करें आपके लिए काम धनन्दे के लिए कोई नहीं बढ़ बढ़ी ओफर में जून में लेके ही आया होगा और तीस जून तक मैंने बताया आपको तीन जून से तीस जून कोई नहीं बहुत बढ़ा नौकरी का आपको आना चाहिए कामदंडे का ओफर आना चाहिए इफ यहां से आप आपके हो सकता है विजस करने की कोशिश करेंगे और यह चेंज में कहफुल लगिए का प्रॉपर्टी में नहीं बूज जाईएगा करने के लिए का नान के लिए अविवाइच ऑनके लिए विवा यानि कि अबाउट साड़े पाँच बजे से पाँच से साथ तक समझे लिएगा, पाँच से साथ तक में भगवान शीव का दर्शन करके बाद में खाना खाओ, ये अगर उकोष करते हो तो आपको आविवाइद है, तो इसको आपको लाभ हो सकता है, ये प्रोडिक्शन है उ भगवान शीव को जला विश्य इसलिए किया जाता है, जब भगवान शीव ने जब विश्व पिया था आमुर्ट मंधन के समय, उससे शरीर में से आग की ज्वाला ही निकलती, निकलने लगी बहुत गरम विश्य शरीर में बहुत गरम हो गया उनको जैद, इसके लिए हम करते हैं, जो कम लोग करते हैं, उस शरावन महिने में करने का बड़ा महित हुए, मैंने बूला ऐसा, धरती पर श्रद्धा का वाताउन जैसे जैसे, पर्टिकुररी हमारे जैसे देश में, बारिष से जुड़ा वाताउन और शरावन महिना, टेक देवांटेज, इसमें आ शर्मजार का करते होंगे, तो इस बाद को भ्यान में रखेगा, तेरा जुलाई से पहले का टाइम अच्छा है, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक मार केजिएगा, चैनल को सब्क्राइब ना किया हो, तो प्लीज हम रिक्वेस्टिंग, प्लीज सब्क्राइब म अर्मच्राइब जोईसे में अच्छा लगा हो, तो बन्यूँ है और ना किया हो बन्यूंसे है, वीडियो गया है, वीडियो खाल अखेगा, शवाँनो रेक्षार ना किया हो जानके तो अर्मजार से पिलीज है।